Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी करने जा रहे हैं जी FSc part 1 biology chapter number 2 biological molecule nucleic acid में आरएनए। डीएनए के बारे में ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। अगर आपसे वो लेक्चर मिस हो गया है तो परेशान नहीं होना, प्लेलिस्ट में जाइए और दोबारा उस लेक्चर को रिव्यू कीजिए ताकि आपको पता चल सके कि डीएनए और आरएनए के अंदर डिफरेंस क्या है, क्योंकि आज के टॉपिक के एंड पे हम इसको भी स्टडी करेंगे और ये इंतहाई इम्पॉर्टेंट टॉपिक है बोर्ड में आने वाले क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले बात करते हैं जी आरएनए के इंट्रोडक्शन के हवाले से। आरएनए बेसिकली राइबोन्यूक्लियोटाइड का एक पॉलीमर है। राइबोन्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं, पॉलीमर किसे कहते हैं, ये ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, इसलिए अब मैं इसको डिटेल में नहीं जाऊंगी। उसके बाद बात करते हैं जी आरएनए की लोकेशन, इसके स्ट्रक्चर एंड टाइप्स के हवाले से। आरएनए न्यूक्लियोलस में मौजूद होता है। इसके अलावा राइबोसोम एंड साइटोसोल के अंदर भी इसकी काफ़ी अमाउंट प्रेजेंट होती है। इसके अलावा ये सेल के दीगर पार्ट्स में भी प्रेजेंट होता है, लेकिन काफ़ी स्मॉल अमाउंट में प्रेजेंट होता है। इसकी अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो ये डीएनए के बरक्स सिंगल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर होता है, कुछ इस तरह का लॉन्ग पॉलीमर होगा राइबोन्यूक्लियोटाइड्स का। बाज़ दफ़ा यही पॉलीमर अपने ही ऊपर कुछ इस तरह से फोल्ड हो जाता है और एक डबल हेलिकल जो स्ट्रक्चर है उसकी करैक्टरिस्टिक्स को अडॉप्ट कर लेता है। मैं दोबारा से आपको बताती चलूँ कि ये सिंगल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर ही है, लेकिन ये अपने ऊपर दोबारा से फोल्ड होता है डबल हेलिकल करैक्टरिस्टिक्स को अडॉप्ट करने के लिए। तो बेसिकली ये एक सिंगल स्ट्रैंडेड पॉलीमर है राइबोन्यूक्लियोटाइड्स का। अगर जी इसमें हम नाइट्रोजनस बेसिस की बात करें तो इसमें डीएनए के बरक्स जहां पे हमें एट जीसी का कॉम्बिनेशन नजर आता है, यानी कि एडेनिन, थायमीन, गुआनिन, साइटोसिन, यहाँ पे AUGC है। तीन नाइट्रोजनस बेसिस सेम है एज डीएनए, AGC, सिर्फ टी की जगह यू आ जाना है। तो हमने इसका जो नाइट्रोजनस बेसिस का कॉम्बिनेशन है वो एट जीसी की बजाय AUGC याद रखना है। उसके बाद बात करते हैं जी इसकी सिंथेसिस की। आरएनए बेसिकली डीएनए से सिंथेसाइज हो रहा है और डीएनए से आरएनए के सिंथेसिस के इस प्रोसेस को हम ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। बात करते हैं जी इसकी टाइप्स की। आरएनए की 3 टाइप्स हैं, जिसमें सबसे पहले मैसेंजर आरएनए यानी कि एमआरएनए, उसके बाद ट्रांसफर आरएनए या tRNA, and then messenger RNA जिसे mRNA भी कहा जाता है शामिल है।
इसकी अगर हम सिंथेसिस की बात करें और इसके फंक्शन की बात करें तो सिंथेसिस, क्योंकि ये डीएनए से ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस के थ्रू सिंथेसाइज हो रहा है और डीएनए कहाँ मौजूद होता है? न्यूक्लियस के अंदर। तो ये सभी टाइप के जो आरएनएज हैं ये सिंथेसाइज तो न्यूक्लियस के अंदर हो रहे हैं from DNA, then after synthesis nucleus से साइटोप्लाज्म में मूव करेंगे, जहां पे फिर ये अपनी स्पेसिफिक फंक्शंस परफॉर्म करेंगे for synthesis of particular proteins. आए जी बात करते हैं one by one in detail about all the three types of RNA कि ये क्या होते हैं और ये किस किस्म के फंक्शंस परफॉर्म करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जी मैसेंजर आरएनए की। मैसेंजर आरएनए टोटल आरएनए का 3 to 4% होता है। ये एक सिंगल स्ट्रैंड है और इसकी लेंथ जो है वो वेरिएबल है। मैसेंजर आरएनए की लेंथ दो चीज़ों पे डिपेंड कर रही होती है, एक तो साइज ऑफ जीन जो इंफॉर्मेशन लेके आ रहा है कि कौन सी प्रोटीन सिंथेसाइज होनी है, एंड दूसरा टाइप ऑफ प्रोटीन, वो एक स्मॉल साइज प्रोटीन है या वो एक लॉन्ग साइज प्रोटीन है, तो उस पर डिपेंड कर रहा होता है कि इसकी लेंथ क्या होगी। इसके अलावा अगर हम इसकी मिसाल देखते हैं कि हमें कोई एक प्रोटीन मॉलिक्यूल बनाना है जिसकी लेंथ 1000 अमाइनो एसिड है, तो इसमें जो न्यूक्लियोटाइड की लेंथ होगी that will be 3000। इसी तरह अगर हमें एक प्रोटीन मॉलिक्यूल बनाना है जिसमें अमाइनो एसिड की जो अमाउंट है वो 2000 होगी, तो न्यूक्लियोटाइड की लेंथ जो है वो भी डबल हो जाएगी, तो वो 6000 हो जाएगी। तो ये एक पॉलीमर बनेगा, लॉन्ग चेन पॉलीमर बनेगा। तो इसमें जो अमाउंट है वो डिपेंड कर रही है टाइप ऑफ प्रोटीन पे। फंक्शंस की अगर हम बात करें तो मैसेंजर आरएनए जी जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है डीएनए से वो रिसीव करता है एंड then उस इंफॉर्मेशन को न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म के अंदर लेके आता है और राइबोसोम्स को ट्रांसफर कर देता है, जो कि बेसिकली प्रोटीन सिंथेसिस की फैक्ट्री है और यहाँ पे स्पेसिफिक प्रोटीन सिंथेसाइज होंगी as per the information coded in genes. उसके बाद बात करते हैं जी ट्रांसफर आरएनए। ट्रांसफर आरएनए की amount as compare to messenger RNA थोड़ी ज़्यादा है। ये टोटल सेलुलर आरएनए का 10 to 20% होता है। ये एक स्मॉल साइज मॉलिक्यूल है जिसमें न्यूक्लियोटाइड्स की तादाद 75 से 90 के दरमियान रहती है। इसके फंक्शन में जी सबसे पहले आ जाता है कि ये अमाइनो एसिड्स को पिकअप करता है फ्रॉम साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म में वो डिफरेंट जगहों पे मौजूद होते हैं एंड then उनको ट्रांसफर करता है राइबोसोम जो कि प्रोटीन सिंथेसिस फैक्ट्री है। यहाँ पे इन अमाइनो एसिड्स को आपस में लिंक किया जाता है और एक स्पेसिफिक प्रोटीन की सिंथेसिस होती है।
इसके अलावा ट्रांसफर आरएनए हर अमाइनो एसिड के लिए स्पेसिफिक होते हैं, यानी कि एक ट्रांसफर आरएनए एक खास किस्म के ही अमाइनो एसिड को पिक करके लेके आ सकता है। इसलिए अगर हम देखें तो सेल के अंदर लगभग 20 मुख्तलिफ किस्म के ट्रांसफर आरएनए मॉलिक्यूल्स मौजूद होते हैं। उसके बाद ये थर्ड टाइप की तरफ चलते हैं, that is ribosomal RNA. Ribosomal RNA basically RNA का मेजर पोर्शन कॉन्स्टिट्यूट कर रहा होता है, यानी कि तकरीबन 80% के करीब राइबोसोमल आरएनए होता है अगर हम इसको काउंट करें total RNA in the cell, और ये अमाउंट ट्रांसफर एंड मैसेंजर से कहीं ज्यादा है। ये स्ट्रांगली एसोसिएट होता है राइबोसोमल प्रोटीन्स के साथ, यानी कि इस 80 में से भी 40 से 50% जो अमाउंट है राइबोसोमल आरएनए की वो इन राइबोसोमल प्रोटीन्स के साथ लिंक होती है। फंक्शन इसका देखें तो हम जानते हैं ये मेन मशीनरी है जी प्रोटीन सिंथेसिस की। इसकी सरफेस के ऊपर मैसेंजर आरएनए और ट्रांसफर आरएनए के मॉलिक्यूल्स आपस में इंटरेक्ट करते हैं और जीन्स जो इंफॉर्मेशन लेके आए होते हैं उसको ट्रांसलेट करते हैं और एक पर्टिकुलर प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। आए जी इस प्रोसेस को एक डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन में देखते हैं। जैसा कि हमने डिस्कस किया कि सभी किस्म के जो आरएनए हैं वो पहले न्यूक्लियस के अंदर प्रोड्यूस होते हैं। ये किस तरह से सिंथेसाइज होते हैं? ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए ट्रांसक्राइब होता है, यानी कि ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस से गुजरते हुए सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए प्रोड्यूस करता है। उसके बाद ये आरएनए न्यूक्लियस में मौजूद न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में जो पोर्स होते हैं वहां से साइटोप्लाज्म में एंटर होता है। साइटोप्लाज्म में जो प्रोटीन सिंथेसिस मशीनरी है, राइबोसोम्स हैं, वो मौजूद होते हैं। ये कुछ इसी तरह का स्ट्रक्चर होता है जैसे सिलाई की मशीन समझ लें, जिसमें एक तरफ से आप कपड़े का एक सिरा और दूसरी तरफ से दूसरा सिरा दोनों को अटैच करते जाते हैं और वो धागे की मदद से टांकों में उसको सीता चला जाता है। तो बेसिकली ये जो धागा होता है ये आरएनएज होते हैं और एट the end हमारे पास वो स्टिच्ड फॉर्म में प्रोडक्ट आ जाती है जिसको हम कोई भी प्रोटीन का नाम देते हैं। तो यहाँ पे जी राइबोसोम मौजूद है। ये जो मैसेंजर आरएनए है ये एक ट्रिपलेट न्यूक्लियोटाइड के फॉर्म में मैसेज लेके आता है, इसको हम कोडॉन बोलते हैं। इस कोडॉन का जो एंटी कोडॉन है वो यहाँ ट्रांसफर आरएनए पे मौजूद होता है। हम जानते हैं कि ट्रांसफर आरएनए का क्या काम है। इसका काम है साइटोप्लाज्म में जगह जगह पे जहां भी अमाइनो एसिड्स मौजूद हैं उनको पिक करना एंड then ला करके इस प्रोटीन सिंथेसिस मशीनरी तक ट्रांसफर करना। और हम ये भी जानते हैं कि हर एक अमाइनो एसिड के लिए अलग किस्म का ट्रांसफर आरएनए मॉलिक्यूल मौजूद है। जैसे फॉर एग्जांपल हम समझते हैं, एक कोड दे देते हैं कि ये जी सर्कुलर हमारे पास अमाइनो एसिड है, तो इसके लिए एक अलग स्पेसिफिक ट्रांसफर आरएनए मॉलिक्यूल होगा। इसीलिए इसी तरह ट्राइएंगल के लिए अलग, स्क्वायर एंड जो हमारे पास रेक्टेंगुलर शेप है उसके लिए अलग अलग ट्रांसफर आरएनए मॉलिक्यूल्स मौजूद होंगे। अब ये क्या करेंगे, यहाँ साइटोप्लाज्म से इन अमाइनो एसिड को उठाएंगे और यहाँ पे आकर के कंबाइन करते चले जाएंगे कुछ इस तरह से। ये हमारे पास एक जो है सीक्वेंस कंप्लीट होता है, ये आगे मूव कर जाएगा, नेक्स्ट कोडॉन आएगा, उसके अगेंस्ट नेक्स्ट ट्रांसफर आरएनए आएगा, वो कंप्लीट होगा और अल्टीमेटली हमारे पास एक प्रोटीन का molecule as per the information carried by messenger RNA synthesize हो जाएगा। तो ये जो सिंथेसिस का प्रोसेस है, प्रोटीन सिंथेसिस, ये साइटोप्लाज्म के अंदर परफॉर्म होगा in the protein synthesis machinery, जहां पे राइबोसोम एंड राइबोसोमल आरएनएज मौजूद हैं। यहां तक जी आरएनए कंप्लीट होता है। अब चलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो इस आर्टिकल से रिलेटेड है उनकी तरफ।
बोर्ड में जी ये बतौर शॉर्ट क्वेश्चन भी आता होता है topic and as a long question भी आता होता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो शॉर्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से पूछते हैं कि what is the physiological difference among messenger RNA, ribosomal RNA and transfer RNA। And long question में इस पे एक नोट लिखने को आता है कि what is RNA, explain its types.
तो इसमें आपने इसको तीनों जो इसकी टाइप्स हैं वहाँ पे इसके इंट्रोडक्शन के साथ कंप्लीटली अटेम्प्ट करना होता है। स्टूडेंट, मैसेंजर आरएनए के साथ न्यूक्लिक एसिड का टॉपिक यहीं पे कंप्लीट होता है। एक इसमें इंतहाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता होता है, वो है difference between RNA and DNA. इंशाल्लाह जी जल्द ही कंजुगेटेड मॉलिक्यूल्स और इस डिफरेंस के साथ एक सेपरेट डिटेल्ड लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और बेल के आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तब तक के लिए जी टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।